हेलो स्टूडेंट्स, आज हम देखने वाले हैं कक्षा बारहवीं का फिजिक्स। इसमें आज हम अध्याय नौ, जिसका नाम है किरण प्रकाशिकी, इसमें अलग अलग पार्ट दे रखे हैं। तो इसका आज हम अध्याय नौ ए, जिसका नाम है प्रकाश का परावर्तन, इसमें आज हम प्रकाशिकी किसे कहते हैं उसकी परिभाषा देखेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे, ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। और वीडियो को अधिक से अधिक लाइक एवं शेयर जरूर करें। और अगर आपने अभी तक हमारे पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में बारहवीं फिजिक्स के प्लेलिस्ट की लिंक दी गई है, वहाँ से आप वो सारे वीडियो देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं ये क्वेश्चन। आज हम यहाँ पे प्रकाशिकी की परिभाषा देखने वाले हैं। प्रकाशिकी किसे कहते हैं? तो प्रकाशिकी भौतिकी की वह शाखा है। ये प्रकाशिकी किसकी शाखा है? भौतिकी यानी कि फिजिक्स की शाखा है एक, जिसके अंतर्गत प्रकाश का परावर्तन, अपवर्तन, व्यतिकरण, विवर्तन, ध्रुवण आदि का अध्ययन किया जाता है। तो इसके अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? प्रकाश का जो परावर्तन, अपवर्तन, व्यतिकरण, विवर्तन, ध्रुवण, इन सभी का अध्ययन किया जाता है। और यह होती कितने प्रकार की है प्रकाशिकी? प्रकाशिकी दो प्रकार की होती है, एक है किरण प्रकाशिकी और दूसरा है तरंग प्रकाशिकी। तो अभी जो हमारा अध्याय है, ये अध्याय नौ, ये किरण प्रकाशिकी पर आधारित है पूरा। उसके बाद जो अध्याय दस आएगा वो पूरा तरंग प्रकाशिकी पर आधारित होगा। तो प्रकाशिकी दो प्रकार की होती है, किरण प्रकाशिकी और तरंग प्रकाशिकी। तो अब अगले टॉपिक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।